अगर आपको भी rasmalai बनाते टाइम बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, जैसे टूट जाती है, बिखर जाती है या टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, तो सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। पहली बार में ही परफेक्ट बनेगी और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी कि आप खाते रह जाएंगे। साथ ही बहुत जल्दी बनकर ये तैयार हो जाएगी। कोई भी झंझट नहीं है, कोई चाशनी नहीं बनानी, कोई रबड़ी नहीं बनानी, बहुत जल्दी मिनटों के हिसाब से बनकर तैयार हो जाएगी। कोई भी गेस्ट हो आ जाए या मीठा खाने का मन हो ना, झट से ये rasmalai बना के आप खा सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना।
तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो आज के टेस्टी rasmalai बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया है और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच घी। देसी घी ही डालिएगा गाइस, बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। अब मैंने यहाँ पे आधा कप sooji ले ली है। जिसकी बारीक sooji है ना वो वैसे ही ले सकता है, जिसकी मोटी sooji है वो एक बार मिक्सी ग्राइंडर जार में इसे थोड़ा सा पीस सकता है। मेरी मोटी वाली थी तो मिक्सी ग्राइंडर जार में मैंने इसे अच्छे से चला लिया है, जिससे ये बारीक हो चुकी है। आधा कप sooji में ही बहुत सारी हमारी rasmalai बनके तैयार हो जाएगी। अब लो फ्लेम पे हमने इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से रोस्ट करना है, हल्का सा इसका कलर चेंज करना है। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगी ना तो बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आनी शुरू हो जाएगी। बस ध्यान इस बात का रखना है कि हमने sooji को जलाना बिल्कुल नहीं है, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमने भूनना है। तो घी में अगर हम sooji को भूनेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो ये देखिए हल्का सा कलर इसका चेंज हो चुका है। आप ये देखिए कलर कितना अच्छे से चेंज हो चुका है और अच्छे से बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आनी शुरू हो चुकी है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब मैं यहाँ पे दूध ले लूँगी नॉर्मल, यानी कि ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए और गर्म भी नहीं होना चाहिए। अब दूध आपको बताऊंगी कि कितना डालना है। पहले मैंने एक कप दूध ले लिया है और हल्का हल्का करके धीरे धीरे इसमें हम डालेंगे ताकि sooji में हमारा लम्स ना आए। तो एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगी, विद क्वांटिटी बताऊंगी, नाप के साथ बताऊंगी, जिससे आपकी जो rasmalai बनेगी ना बिल्कुल परफेक्ट बनेगी पहली बार में ही और बिल्कुल भी गड़बड़ होने का चांस ही नहीं है। बच्चा बच्चा इसे बना सकता है, बस सही माप आपको आना चाहिए। ये देखिए एक कप मैंने धीरे धीरे करके डाल दिया था sooji में। अब दूसरा कप भी दूध का मैंने सारा का सारा इसमें डाल दिया है। और ये देखिए लो फ्लेम पे अच्छे से हमें इसे चलाते हुए पकाना है। sooji है ना दूध को बहुत जल्दी ऑब्जर्व कर लेती है। तो ये देखिए लो फ्लेम पे हम इसे चलाते हुए पकाएंगे और इस तरह की कंसिस्टेंसी जब आ जाए तो वन फोर्थ कप हमने इसमें चीनी डालनी है, यानी तीन से चार चम्मच हमने इसमें चीनी डालनी है, जिसे sooji है हल्की सी मीठी हो जाए। तो ये देखिए गाइस लगातार चलाते हुए हमने sooji को अच्छे से भून लिया है, सारा दूध sooji ने ऑब्जर्व कर लिया है। और हल्के फुल्के अगर इसमें आपके लम्स आ चुके हैं ना तो डरने की कोई बात नहीं है, आगे जाके ये अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी जब आ जाए ना, ये पैन को छोड़ने लग जाए, तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारी की सारी सूजी को एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। ये तब जब तक ठंडी होएगी ना तो हम तब तक दूसरा काम कर लेते हैं। एक कढ़ाई में हम दूध डाल लेंगे। यहाँ पे मैंने टोटल दो लीटर दूध डाला है। इतनी सी आधा कप सूजी के लिए एक लीटर दूध काफ़ी है गाइस। मैंने यहाँ दूध ज़्यादा इसीलिए लिया है क्योंकि जो रबड़ी हम बनाएंगे ना तो फैमिली मेम्बर को ये बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाला दूध पीना, तो इसीलिए मैंने एक्स्ट्रा बनाया है। तो आप एक लीटर दूध ही ले लीजिएगा, बहुत हो जाएगा। तो ये देखिए दूध उबलने के लिए मैंने रख दिया है। थोड़ा सा केसर इसमें हम डाल देंगे। अगर आपके पास केसर नहीं है तो हल्की सी हल्दी इसमें डाल सकते हैं, बिल्कुल एक पिंच, ताकि दूध का कलर चेंज हो जाए। अगर केसर है तो ज़रूर डालिएगा, इससे दूध में एक तो मिठास आएगी, बहुत अच्छी खुशबू आएगी और बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा। तो हाई फ्लेम पे लगातार अगर हम चलाते हुए इसे पकाएंगे ना दूध को, तो बहुत जल्दी ये रिड्यूस हो जाता है। और अगर आपके पास टाइम है तो लो फ्लेम करके आप रख दीजिएगा, साइड बाय साइड अपना काम भी करते रहिएगा। और अगर आपको जल्दी में बनानी है तो हाई फ्लेम करके जल्दी से दूध को रिड्यूस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे अब दूध हमारा आधा रिड्यूस हो चुका है और यहाँ पे मैंने चीनी डाल दी है, यानी कि एक कटोरी यहाँ इसमें चीनी डाल दी है। और दूध जब आधा हो जाए तो कुछ ड्राई फ्रूट्स इसके अंदर हम डालेंगे, जिससे टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ पिस्ता बारीक कट करके लिए हैं, बादाम लिए हैं और हल्का सा मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर भी इसके अंदर डाल दिया है, जिससे कि हमारी रबड़ी में बहुत ही अच्छी खुशबू आई। तो ये देखिए दूध हमारा रिड्यूस हो चुका है। हाँ, लो फ्लेम पे इसे उबलने देंगे। और यहाँ पे हमारी सूजी है वो ठंडी भी हो चुकी है, हल्की सी ठंडी हो चुकी है, ज़्यादा ठंडी हमने बिल्कुल नहीं करनी। और ये देखिए अगर आपके सूजी में लम्स हैं हल्के फुल्के तो क्या करना है, हमने इसे जैसे हम रोटियों का आटा गूंथते हैं ना, इस तरीके से हमने सारे के सारे लम्स मिटा लेने हैं। अच्छे से हमने इसे मैश करना है, यानी कि इसका डो गूंथना है जैसे हम रोटियों का गूंथते हैं ना, इस तरीके से, और सारे लम्स ख़त्म कर लेने हैं। और उसके बाद हमने हाथों पे थोड़ा सा घी लगाना है इस तरीके से, और थोड़ा सा ही हमने बैटर इसका उठाना है। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल छोटे-छोटे हम बनाएंगे। तो इस तरीके से अगर हम गोल गोल घुमाएंगे ना तो ये देखिए बिल्कुल भी क्रैक्स इसके अंदर नहीं आएंगे, बिल्कुल स्मूथ बनेगा, बिल्कुल चिकना चिकना हमारा लड्डू बन जाएगा। और इस तरीके से प्रेस करेंगे ना तो rasmalai की शेप आ जाएगी। तो हल्के से क्रैक्स अगर आपकी rasmalai में आ रहे हैं साइड से, तो इस तरीके से फिंगर की सहायता से आप इन्हें अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अगर बनाएंगे तो बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आएंगे। और थोड़े बहुत क्रैक्स अगर साइड से आ रहे हैं तो फिंगर की सहायता से इन्हें आप क्लोज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से।
तो बहुत ही अच्छी हमारी rasmalai बनके तैयार हो जाएगी। और इस तरीके से अगर आप rasmalai बनाएंगे ना तो गाइस बहुत जल्दी बन जाती है। तो ये देखिए आधा कप में हमारी इतनी सारी rasmalai के पेड़े बनके तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल भी इनके अंदर क्रैक्स नहीं है, अब ये बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। अब आपको बॉईल करने का तरीका भी बताऊंगी जिससे आपकी rasmalai है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, बिल्कुल भी नहीं बिखरेगी और बिल्कुल भी टूटेगी नहीं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है। तो ये देखिए दूध हमारा बॉईल हो रहा है और एक एक करके हम सारे के सारे sooji के पेड़े इसके अंदर डाल देंगे और यहाँ पे गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे गाइस। मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा गैप दे दे के सारे के सारे sooji पेड़े हमने इसके अंदर डालने हैं, लगातार बिल्कुल नहीं डालने, हल्का हल्का इसमें गैप देना है ताकि दूध का बॉईल है वो कम ना हो। तो ये देखिए ढक के हमने पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है इसे। जब पाँच से सात मिनट हमारे हो जाए ना तो हम इसे पलट देंगे। ये देखिए इस तरीके से एक एक पेड़े को पलट देंगे और दस मिनट और हमने इसे पकाना है दूध के अंदर ही मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे दस मिनट और हमने इसे पकने देना है। उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ढककर रख देंगे आधे घंटे के लिए। अगर अच्छा रिजल्ट आप चाहते हैं तो आधा घंटे के लिए आप इसे ऐसे ही ढककर रखने दें, या फिर जल्दी है तो आप दस से पंद्रह मिनट ज़रूर रखिएगा ताकि दूध है वो सारा sooji के अंदर चला जाए, यानी हमारे rasmalai के अंदर चला जाए। तो ये देखिए गाइस दस से पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ बिल्कुल जूसी rasmalai हमारी बनके तैयार हो चुकी है और वो भी मिनटों के हिसाब से बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है। आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये rasmalai देखने के बाद तो क्या, खाने के बाद भी कोई नहीं बता सकता कि हमने इसे sooji से बनाया है। अगर आप किसी भी मेहमान को ये सर्व करोगे और ये नहीं बताओगे ना कि हमने इसे sooji से बनाया है, तो वो खाकर भी नहीं बता सकता कि आपने इसे sooji से बनाया है। बिल्कुल पनीर जैसा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छी टेस्टी, बिल्कुल मिनटों के हिसाब से बनने वाली rasmalai है गाइज। तो sooji की ये वाली rasmalai आप ज़रूर ही ट्राई करना। और ये देखिए मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कितनी अंदर तक जूसी बनी है, सुपर सॉफ्ट बनी है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी अगर आप एक एक tips and tricks follow करते हैं। तो आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा और पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.